नमस्कार दोस्तों, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। सीटेट अपर प्राइमरी कक्षा छः सात आठ एनसीईआरटी बेस्ड सामाजिक अध्ययन के डेली बीस प्रश्न हम आपको करा रहे हैं। तो इससे पहले हमने देखा था इसका पार्ट नंबर 24, जो कि आपको साइड में आई बटन में वीडियो मिल जाएगा। आज हम देखेंगे इसका पार्ट नंबर 25 और ये वीडियो हम देखते हैं डेली दोपहर तीन बजे, तो आप लाइव आकर भी दोपहर तीन बजे ये वीडियो देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं प्रश्न से। सबसे पहले बात करते हैं पिछले वाले वीडियो में जो मैंने प्रश्न पूछा था उसके उत्तर की। तो पिछले वाले वीडियो में मैंने प्रश्न पूछा था कि मानव चंद्रमा पर सर्वप्रथम कब उतरा? 1953 ईस्वी, 1963 ईस्वी, 1969 ईस्वी या 1971 ईस्वी। इस प्रकार से चार ऑप्शन मैंने पिछले वाले वीडियो में दिए थे। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले इसके उत्तर की, कौन सा सही होगा। तो बिल्कुल यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही हो जाएगा, यानी कि 1969 जो है वो ईस्वी। और कौन गया था तो वो भी आपको पता जरूर होगा कि नील आर्मस्ट्रॉन्ग जो है वो चांद पर कदम रखने वाले कह सकते हैं सर्वप्रथम जो पहले व्यक्ति जो है वो थे। और तारीख यदि आपको याद रखनी है तो वो भी आप याद रख सकते हैं। तो 21 जुलाई 1969 जो है वो तारीख थी। ऑप्शन में जब ज़्यादा कंफ्यूज करना होता है तो 1969 से संबंधित दो ऑप्शन दे दिए जाते हैं और वहाँ पर तारीख भी आपको देखने को मिलती है। चलिए अब शुरू करते हैं इस वीडियो के प्रश्न। तो पहला प्रश्न है आपका कि हड़प्पा में एक उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली का पता जो है वो चलता है धौलावीरा में, लोथल में, कालीबंगा में या आलमगीरपुर में। चार ऑप्शन है, आपको बताना है कि हड़प्पा में एक उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली का जो पता है वो इन चारों में से कौन सा जो है वो सही होगा। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की कौन सा सही होगा। तो आपका ऑप्शन नंबर ए धौलावीरा जो है वो सही हो जाएगा। देखिए धौलावीरा वर्तमान में कहाँ पड़ता है, तो वर्तमान में जो गुजरात राज्य है उसमें धौलावीरा जो है वो पड़ता है। धौलावीरा के संबंध में यहाँ पर प्रश्न में क्या पूछा गया है, एक उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली। एक्चुअल में यहाँ पर यानी कि धौलावीरा में बहुत से जो जलाशय हैं उसके प्रमाण मिलते हैं, इसीलिए हड़प्पा में जो उन्नत जल प्रबंधन है उसके रूप में जो धौलावीरा है इसको जाना जाता है। धौलावीरा जो है इसके संबंध में यदि आपसे यह पूछा जाए कि इसकी खोज किसने की थी, तो जगपति जोशी जो है उन्होंने 1967 से 68 के बीच में इसकी खोज जो है वो की थी। और विस्तृत उत्खनन जो है 1990-91 यानी कि 1990 से 91 के बीच में रविंद्र सिंह बिष्ट जो है एक व्यक्ति, उनके द्वारा जो है वो किया गया था। चलिए देखते हैं दूसरा प्रश्न, खाना बदोश जीवन से कृषि के लिए बसावट में क्रमिक जो बदलाव है वो निम्नलिखित में से किसके आसपास हुआ?
तो चार ऑप्शन दे रखे हैं, पाँच हज़ार साल पहले, छः हज़ार साल पहले, आठ हज़ार साल पहले या दस हज़ार साल पहले। आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा, ऑप्शन ए, बी, सी या डी। चलिए बात करते हैं उत्तर की कौन सा सही होगा, तो आपका ऑप्शन नंबर डी दस हज़ार साल पहले सही हो जाएगा। जो प्राचीन काल में खाना बदोश होते थे वो उन्होंने दस हज़ार साल से पहले आसपास जो बसे समुदाय है उसमें रहना शुरू किया था और इसके बाद ही उन्होंने जो खेती है उसकी खोज भी जो है वो की थी। तो प्रश्न यहाँ से खेती की खोज के संबंध में भी आपसे जो है वो पूछा जा सकता है और इससे ही आप कह सकते हैं जो पशु थे उनके लिए चारा खोजने की जो उनकी परेशानी थी वो खेती से ही कहीं ना कहीं मुक्त भी हो गई थी। और उसके साथ साथ जो खाना बदोश मानव सभ्यता है उसके विकास की सफलता में जो कृषि आप कह सकते हैं उसने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो ऑप्शन में यदि इस प्रकार के प्रश्न के संबंध में पूछा जाए तो कृषि को आप पहले प्रायोरिटी जो है वो देंगे। चलिए देखते हैं तीसरा प्रश्न कि इंग्लैंड के जेम्स प्रथम के राजदूत जिनका नाम है सर थॉमस रो, वो किस वर्ष भारत आए थे? 1616 में, 1615 में, 1516 में या 1614 में? इस प्रकार से चार ऑप्शन है, आपको बताना है कि सर थॉमस रो किस वर्ष भारत आए थे। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की, कौन सा सही होगा। आपका ऑप्शन नंबर बी 1615 ईस्वी बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी कि इंग्लैंड के जेम्स प्रथम के राजदूत सर थॉमस रो जो है वो 1615 में भारत आए थे। प्रश्न आपसे ये भी पूछा जा सकता है किसके शासनकाल में आए थे भारत में, तो जहांगीर के शासनकाल में आए थे, ये भी ध्यान में रखिएगा। देखते हैं चौथा प्रश्न कि कौन सी भाषा चेर राजवंश में बोली जाती थी? तेलुगु, तमिल, मलयालम या कन्नड़? चार ऑप्शन है, आपको बताना है चेर राजवंश में कौन सी भाषा जो है वो बोली जाती थी। चलिए बात करते हैं उत्तर की कौन सा सही होगा, तो आपका ऑप्शन नंबर सी मलयालम जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। जो चेर राजवंश है उसकी स्थापना जो केरल राज्य है उसमें नवीं शताब्दी में जो है वो हुई थी। और पहले यह कह सकते हैं ये ऐसे शासक थे जिन्होंने जो मलयालम भाषा है उसको अधिकृत किया था और जो फिर शिलालेख हैं उस पर भी इस भाषा का यूज जो है वो किया था। और इससे पहले जो क्षेत्रीय भाषाएँ थी वो सरकारी कामकाज जो है उसका हिस्सा नहीं थी, परंतु जो मलयालम भारतीय प्रायद्वीप है उसकी प्रमुख भाषा जो है उनमें से एक मानी जाने लगी थी जब से आप कह सकते हैं चेर राजवंश में इसका उद्भव जो है वो हुआ था। तो आपको सिंपल सी भाषा में केवल इतना याद रखना है कि मलयालम जो है वो भाषा चेर राजवंश में जो है वो बोली जाती थी। चलिए देखते हैं अपना अगला प्रश्न पांचवा, निम्नलिखित में से किस मौर्य राजा ने दक्कन पर विजय प्राप्त की थी? अशोक, चंद्रगुप्त, बिंदुसार या कुणाल? इस प्रकार से चार ऑप्शन है, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा।
तो चलिए बात करते हैं उत्तर की, कौन सा सही होगा। आपका ऑप्शन नंबर बी चंद्रगुप्त जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो किस मौर्य राजा ने दक्कन पर विजय प्राप्त की थी? तो चंद्रगुप्त ने जो है वो विजय प्राप्त की थी। अगला प्रश्न देखते हैं छठा, भारतीय राष्ट्रीय संघ का पहला सत्र कहाँ आयोजित किया गया था? लखनऊ में, पुणे में, यहाँ पर पुणे होगा, और तीसरा ऑप्शन है मुंबई, और चौथा ऑप्शन कह रहा है कोलकाता। चार ऑप्शन है, आपको बताना है कि भारतीय राष्ट्रीय संघ का पहला सत्र कहाँ आयोजित किया गया था। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की, कौन सा सही होगा। आपका ऑप्शन नंबर सी मुंबई जो है वो सही हो जाएगा। दो चीजें आपको ध्यान रखनी है, पुणे भी आपको ऑप्शन में देखने के लिए मिलता है कंफ्यूज करने के लिए, परंतु जो भारतीय राष्ट्रीय संघ है इसका जो सबसे पहला सत्र था वो पुणे में आयोजित करने का निर्णय लिया गया था, परंतु हुआ नहीं था। क्यों? क्योंकि बाद में यहाँ पर इस शहर में हैजा फैल गया था, उसके कारण इस सत्र को मुंबई में जो है वो आयोजित जो है वो किया गया था, या कह सकते हैं स्थानांतरित जो है वो कर दिया गया था। आपका उत्तर ऑप्शन नंबर सी मुंबई जो है वो सही हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय संघ का पहला सत्र जो है वो मुंबई में जो है वो आयोजित किया गया था। देखते हैं अपना अगला प्रश्न सातवां कि शुंग वंश के बाद किस वंश ने भारत पर राज किया? सातवाहन, कुषाण, कण्वा जिसे हम कण्व राजवंश भी कहते हैं, और चौथा ऑप्शन है गुप्त। तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा। इसके अलावा वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक भी अवश्य कर दीजिएगा। इतनी सारी इंफॉर्मेशन हम आपको प्रोवाइड कराते हैं तो एक लाइक तो आपका वीडियो पर बनता ही है। तो चलिए अब बात करते हैं उत्तर की, कौन सा सही होगा। तो बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी कण्वा या कण्व राजवंश जो है वो सही हो जाएगा। अब देखिए सारी चीजों को समझिए, जो यहाँ पर शुंग वंश लिखा है, शुंग वंश जो है इसका संस्थापक कौन था? तो पुष्यमित्र शुंग था। स्थापना इसकी हुई थी 185 ईसा पूर्व, यानी कि 185 ईसा पूर्व में। अब जो शुंग वंश है इसका जो अंतिम शासक था वो कौन था? तो इसका अंतिम शासक जो है वो देवभूति था। ये आपको पता होना चाहिए कौन था, देवभूति। तो जो देवभूति है इसकी जो हत्या है वो कर दी थी इसी का एक मंत्री था जिसका नाम था वासुदेव। तो यहाँ पर मैं वी शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूँ। तो वासुदेव जो है उसने जो देवभूति है जो कि शुंग शुंग वंश का अंतिम शासक था उसकी हत्या कर दी थी और एक नया राजवंश जो है उसकी स्थापना की थी जिसका नाम क्या था, कण्व राजवंश। तो यहाँ से आपको पता चल रहा है कि किस प्रकार जो शुंग वंश है उसके बाद आपका कण्वा या कण्व राजवंश जो है वो आया।
चलिए देखते हैं अपना अगला प्रश्न आठवां, कि भारतीय संविधान बनाने वाली संविधान सभा को स्थापित किया गया था भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम के तहत 1947 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा, कैबिनेट मिशन योजना के तहत 1946 में या अस्थायी सरकार के एक प्रस्ताव के माध्यम से। चार ऑप्शन है, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा। तो चलिए बात कर लेते हैं उत्तर की, कौन सा सही होगा। तो बिल्कुल आपका option number C cabinet mission योजना के तहत 1946 जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। तो भारत की जो संविधान सभा है जिसने भारतीय संविधान सभा बनाया उसे हम कैबिनेट मिशन योजना 1946 के तहत जो है वो स्थापित किया गया था। और उसके साथ साथ इस सभा की पहली बैठक कब हुई थी ये आपसे प्रश्न पूछा जाए तो ध्यान रखिएगा नई दिल्ली में 9 दिसंबर 1946 को जो है वो पहली बैठक हुई थी और अध्यक्ष उस समय सच्चिदानंद सिन्हा जो है वो हुए थे, या कह सकते हैं डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा की अध्यक्षता में जो पहली बैठक थी वो हुई थी 9 दिसंबर 1946 को। देखते हैं अपना अगला प्रश्न, नवा प्रसिद्ध 10 राजाओं का युद्ध किस नदी के तट पर जो है वो लड़ा गया? गंगा, ब्रह्मपुत्र, कावेरी या परुष्णी। इस प्रकार से चार ऑप्शन है, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की, कौन सा सही होगा। तो आपका ऑप्शन नंबर डी परुष्णी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। इसमें भारत जन जो है उनके राजा जिनका नाम था सुदास, केवल आपको नाम पता होना चाहिए, सुदास जो हैं इन्होंने 10 राजाओं के संघ को जो है वो हराया था। तो आपका ऑप्शन डी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। देखते हैं अपना अगला प्रश्न दसवां कि निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारतीय राष्ट्रीय संघ की स्थापना जो है वो हुई थी? 1851 में, 1865 में, 1880 में या 1885 में? चार ऑप्शन है, आपको बताना है भारतीय राष्ट्रीय संघ की स्थापना जो है इन चारों में से कौन सा सही होगा। चलिए बात करते हैं उत्तर की। तो आपका ऑप्शन नंबर डी 1885 जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय संघ जो है वो ए ओ ह्यूम के द्वारा 1885 में स्थापना जो है वो की गई थी। और इसमें सरकार और जो आम जनता है उसके बीच जो बातचीत है उसके लिए एक मंच भी जो है वो प्रदान किया गया था। देखते हैं अपना अगला प्रश्न ग्यारहवां, मगध की राजधानी इनमें से कौन थी? पाटलिपुत्र, वैशाली, राजगृह जिसे हम गिरिव्रज के नाम से भी जानते हैं, या चंपा। इस प्रकार से चार ऑप्शन है, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा। मगध की राजधानी इनमें से कौन थी?
तो चलिए बात करते हैं उत्तर की कौन सा सही होगा। तो बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर सी गिरिव्रज यानी कि राजगृह जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो मगध की जो राजधानी है वो राजगृह थी और ये पाँच पहाड़ियों से घिरा हुआ नगर था। और कालांतर में यदि बात करें तो मगध की राजधानी जो है वो पाटलिपुत्र, जो कि आपका ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है, इसमें जो है वो स्थापित हो गई थी। तो ये आपका ऑप्शन सी जो है यहाँ पर सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर कौन सी थी जो है ये पूछा गया है। अपना अगला प्रश्न देखते हैं बारहवां, औरंगजेब के शासनकाल के दौरान सूबेदार जो है वो कहलाते थे सैन्य प्रशासक, सलाहकार, राज्यपाल या जमींदार। चार ऑप्शन है, आपको बताना है औरंगजेब के शासनकाल के दौरान जो सूबेदार है वो जो है वो क्या कहलाते थे। Option A B C D आपके पास चार ऑप्शन यहाँ पर दे रखे हैं। चलिए बात करते हैं उत्तर की कौन सा सही होगा। तो बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर सी राज्यपाल जो है वो सही हो जाएगा। तो सूबेदार राज्यपाल जो है उनको कहा जाता था, जो कि जो राजस्व प्रशासन के जो कार्यालय हैं उनको नियंत्रित करने का काम जो है वो करते थे। तो आपका ऑप्शन नंबर सी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। ध्यान रखिएगा सूबेदार जो है वो राज्यपाल कहलाते थे। थर्टी नंबर प्रश्न कह रहा है कि अशोक के जो शिलालेख हैं उनमें प्रयुक्त भाषा कौन सी थी। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट है। चार ऑप्शन है, संस्कृत, प्राकृत, पाली या हिंदी। चार ऑप्शन दे रखे हैं। इसी के संबंध में इससे पहले सेट में मैंने आपसे पूछा भी था कि कहाँ से शिलालेख के संबंध में लिए गए हैं। यहाँ पर भाषा पूछी गई है और आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की कौन सा सही होगा। आपका ऑप्शन नंबर बी प्राकृत भाषा जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। देखिए भाषा यहाँ पर पूछी गई है तो आप प्राकृत भाषा को जो है वो टिक करेंगे, परंतु यदि लिपि पूछी गई होती तो आप कहते तो ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपि जो है आपको देखने को मिलती है। और प्राकृत भाषा के संबंध में यदि बात करें तो मध्यकालीन जो भाषाएँ हैं उनको संयुक्त रूप से हम प्राकृत भाषा के नाम से जानते हैं, जो आपकी मध्यकालीन भाषा है। चलिए देखते हैं अपना अगला प्रश्न 14 कि भारत और इंग्लैंड के बीच स्थानीय समय का जो अंतर है वो कितना होता है। चार घंटे का, पाँच घंटे का, पाँच घंटे तीस मिनट का या छः घंटे का। चार ऑप्शन है, आपको बताना है कि भारत और इंग्लैंड के बीच जो स्थानीय समय है उसके बीच अंतर जो है वो कितना होता है। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की कौन सा सही होगा। तो आपका ऑप्शन नंबर सी पाँच घंटे तीस मिनट जो है वो सही हो जाएगा। इसी को आप दूसरे फॉर्म में भी लिख सकते हैं, यानी कि साढ़े बयासी डिग्री या बयासी दशमलव पाँच डिग्री जो है ये आप कह सकते हैं। इसमें जो अंतर है वो आपको देखने को मिलता है।
ऑप्शन में यहाँ पर जैसे कि समय दे रखा है घंटे में, हो सकता है वहाँ पर डिग्री में दे रखा हो, इसलिए आपको पता होना चाहिए। पाँच घंटे तीस मिनट कह लीजिए या साढ़े बयासी डिग्री, क्योंकि जो जीरो डिग्री है उसको आप जो मानक समय वो मानते हैं, उससे जब साढ़े बयासी डिग्री आप आगे आते हैं तभी आप भारत का साढ़े पाँच घंटा जीएमटी के तौर पर टाइम निकालते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर जो साढ़े बयासी डिग्री है उसे पाँच घंटे तीस मिनट के बराबर मैंने यहाँ पर लिखा है। देखते हैं अपना अगला प्रश्न पंद्रह की किस शासक द्वारा सर्वप्रथम पाटलिपुत्र को राजधानी या पाटलिपुत्र का राजधानी के रूप में जो है वो चयन किया गया था? अजातशत्रु, कालाशोक, उदयन या कनिष्क, चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है कि सर्वप्रथम पाटलिपुत्र को राजधानी के रूप में किसके द्वारा चयन जो है वो किया गया। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की कौन सा सही होगा। तो आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी उदयन जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। और पाटलिपुत्र के संबंध में पहले भी बता चुका हूँ, जो पाटलिपुत्र है इसका वर्तमान में नाम जो है वो पटना हो गया है, जो कि आप जानते हैं बिहार की राजधानी जो है वो पटना है। चलिए देखते हैं अपना अगला प्रश्न 16 कि रबर उत्पादन में विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा? चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा। रबर उत्पादन में भारत का स्थान यहाँ पर पूछा गया है। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की कौन सा सही होगा। आपका ऑप्शन नंबर डी चौथा जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। विश्व में यदि नंबर पूछा जाए भारत का कौन सा है रबर उत्पादन में, तो आप कहेंगे चौथा स्थान है। परंतु भारत के अंतर्गत यदि बात करें, कोई राज्य पूछा गया है कि किस राज्य में या इनमें से कौन से राज्य में सबसे ज़्यादा है, तो आपको केरल याद होना चाहिए। केरल आपका जो है रबर उत्पादन में पहले नंबर पर जो है वो आता है। और केरल के अलावा तमिलनाडु और कर्नाटक भी ध्यान रखेगा, जिससे कि जैसे कि ऑप्शन में कभी-कभी आपको पहला नंबर वाला राज्य ना दे करके इनमें से पूछ लिया जाता है कि किसमें अग्रणी है, तो आपके तीन जो राज्य हैं उसमें केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक, ये तीनों टॉप में जो है वो आते हैं। देखते हैं अपना अगला प्रश्न 17 की मेगस्थनीज ने भारतीय समाज को कितनी श्रेणियों में विभाजित किया? चार, पाँच, छः या सात? चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की कौन सा सही होगा। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी सात जो है वो सही हो जाएगा। जो मेगस्थनीज है उन्होंने भारतीय समाज को सात श्रेणियों में जो है वो विभाजित किया। देखते हैं अपना अगला प्रश्न 18 प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित विधियों में से किस विधि का प्रयोग करने से पानी शुद्ध नहीं होता है, ये यहाँ पर पूछा गया है। क्लोरीन मिलाने से आपका पूछा गया है, पोटेशियम परमैंगनेट मिलाने से पूछा गया है, उबालने से पूछा गया है या फ्रिज में रखने से पूछा गया है। तो क्लोरीन आप देखते हैं काफ़ी जगह गोलियां डाली जाती टंकी में, तो ये आपका बिल्कुल सही होगा, यानी कि पानी को शुद्ध करने के लिए यूज़ किया जाता है, जबकि प्रश्न में नहीं पूछा गया है। इसी प्रकार पोटेशियम परमैंगनेट का भी यूज़ किया जाता है, तो ये भी आपका बिल्कुल सही है। उबालने से तो आप सभी जानते ही हैं, उबालने से भी सही हो जाएगा, जबकि आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर कट हो जाएगा। फ्रिज में रखने से जो है आप कह सकते हैं जो पानी है शुद्ध करने के लिए ये कोई प्रयोग नहीं होता है। आपका ऑप्शन डी यहाँ पर जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा।
चलिए देख लेते हैं आप अपना अगला और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न, और इसके बाद एक प्रश्न हम आपसे भी पूछेंगे, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं। इसके अलावा वीडियो अभी तक आपने लाइक ना किया हो तो एक लाइक तो आपका वीडियो पर बनता ही है। यदि आपको वीडियो थोड़ा भी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके अवश्य जाइएगा। इसके साथ साथ चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब भी अवश्य कीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल भी अवश्य ऑन कर लीजिएगा, ताकि इसी प्रकार डेली आपको प्रैक्टिस करने के लिए प्रश्न मिलते रहें अच्छे अच्छे। और उसके साथ साथ टेलीग्राम चैनल से यदि अभी तक आप नहीं ऐड हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगी और डायरेक्ट भी Balaji Study Adda टेलीग्राम पर सर्च करके आप ऐड हो सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा अशोक के साम्राज्य में सम्मिलित नहीं था? अफगानिस्तान, बिहार, श्रीलंका या कलिंग? चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना इन चारों में से कौन सा सही होगा। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की, कौन सा सही होगा। Option A B C D, तो आपका ऑप्शन नंबर सी श्रीलंका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, जो कि आप कह सकते हैं अशोक के साम्राज्य में सम्मिलित जो है वो नहीं था। जबकि अन्य राज्य भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, अफगानिस्तान, बिहार, कलिंग, ये सभी आपके अशोक के साम्राज्य से ही सम्मिलित थे। तो इसी के साथ हमारे प्रश्न समाप्त होते हैं। चलिए देख लेते हैं अब वो प्रश्न, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं। इस वीडियो का आपके लिए प्रश्न ये है कि अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह है वो निम्नलिखित में से कहाँ से शुरू हुआ था? बंगाल से ऑप्शन ए, बंगाल के बाद ऑप्शन बी आपका मेरठ, ऑप्शन सी आपका दिल्ली और ऑप्शन डी आपका जो है वो पंजाब। तो option A B C D type करके भी आप बता सकते हैं या डायरेक्ट नाम टाइप करके भी बता सकते हैं। तो अपना उत्तर वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके अवश्य बताइएगा। देखते हैं कितने लोग इसका उत्तर जो है वो सही बताते हैं। आंसर इसका हम अगले वाले पार्ट में जो है वो देखेंगे। तो इसी के साथ हमारा आज का ये पार्ट समाप्त होता है। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो लाइक अवश्य कीजिएगा, नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, thank you for watching.